आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों, हमारा सवाल दिया है कि यम द्रव्यमान का एक कण है जो X-अक्ष पर मूल बिंदु के परितः दोलन कर रहा है, ठीक है। जैसे मैंने चित्र में दिखाया है, कोई यम द्रव्यमान का कण है, मान लिया X-अक्ष पर जीरो माने जीरो जीरो मूल बिंदु के परितः दोलन कर रहा है। हमें दिया है इसकी स्थितिज ऊर्जा U(x जो है के एक्स क्यूब है, ठीक है, बदल रही है, जहाँ के एक धन नियतांक है। यदि दोलन का आयाम कह रहा है ए है, तब इसका आवर्तकाल टी जो है एक एक पर किस प्रकार निर्भर करेगा, ये हमें चार ऑप्शन दिया है, हमें इसमें से बताना है, ठीक है। तो हमें क्या दिया है, स्थिति ऊर्जा यू दिया हुआ है x बराबर U(x बराबर के एक्स का क्यूब है, जहाँ पे मान लेते हैं ऊर्जा संरक्षण से क्या लिखेंगे हम लोग, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा बराबर होगी हमारी कुल ऊर्जा, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा क्या होगी, एक बटा दो एम वी स्क्वायर होती है, प्लस हमें ये दिया हुआ स्थितिज ऊर्जा के एक्स क्यूब है, ये हमारा कुल ऊर्जा क्या हो जाएगा के ए क्यूब। के ए क्यूब हमारा कुल ऊर्जा कब है, इस दोलन की स्थिति में है जब हमारा x बराबर a है, अधिकतम स्थिति में है, तब हमारी स्थिति ऊर्जा जो होती है कुल ऊर्जा के बराबर होती है, ठीक है। हमारा टोटल एनर्जी के टोटल एनर्जी या कुल ऊर्जा इसके बराबर होती है हमारी स्थिति ऊर्जा के x बराबर a पे, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए मैंने के ए क्यूब लिखा है। अब यहाँ पे इस समीकरण से मैंने इसको समीकरण एक नाम दे दिया। इसको क्या करते हैं, v को हम लोग इधर रखते हैं, बाकी उधर उधर ले जाते हैं। यहाँ पे k भी एक नियतांक है, हमें दिया हुआ एक धन नियतांक है, तो आप इसको लिख सकते हैं v बराबर वर्गमूल में क्या लिखेंगे, ये इधर जाएगा आपका हो जाएगा a cube minus x cube, तो हो जाएगा टू के बटा एम, और यहाँ पे बचेगा a cube minus x cube. V square है इसलिए मैंने अंडर रूट कर दिया, ठीक है। अब इसको आप v को क्या लिख सकते हैं, v हम जानते हैं v बराबर होता है, v बराबर होता है dx बटा dt, ठीक है। तो इसकी जगह हम लिख देंगे dx बटा dt, ये बराबर हो जाएगा टू के बटा m into a cube minus x cube under root में, ठीक है। ये हमारा dx बटा dt हो गया। अब मान लिया हमने कण को जो है x बराबर a से x बराबर जीरो तक आने में t समय लगता है, ठीक है। ये t समय में यहाँ तक पहुँच रहा है, जीरो तक पहुँचने में, तो यहाँ से क्या लिखेंगे आप, तो यहाँ से यहाँ से हम t निकाल लेंगे जीरो तक आने में, इसके बाद उसको पूरे आवर्तकाल के लिए हम लोग चार से गुणा कर देंगे, ठीक है। तो हमें आवर्तकाल मिल जाएगा। तो पहले t निकालते हैं हम लोग, तो t बराबर यहाँ क्यों आ जाएगा, यहाँ हमारा dt बराबर हो जाएगा हमारा dx, ये पूरे पार्ट को इधर ले आएंगे, dt बराबर जीरो से t तक समय, ठीक है। और ये बराबर आ जाएगा आपका dx बटा ये पूरी वैल्यू, यानी कि dx बटा अंडर रूट में टू के बटा m into a cube minus x cube, ये पूरा आ जाएगा। यहाँ पे हमारा टू के और एम ये हमारा क्या है, कॉमन है, तो इनको बाहर ले लेते हैं क्योंकि ये नियतांक है, तो हमारा ये हो जाएगा आपका, ये पूरा इंटीग्रेशन होगा पूरा आपका ए से लेके जीरो तक, ठीक है। एक्स बराबर ए से एक्स बराबर जीरो तक आ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा एम बटा टू के ऊपर चला जाएगा अंडर रूट में, और यहाँ पे बचेगा डी एक्स बटा ए क्यूब माइनस एक्स का क्यूब, ठीक है, ए से जीरो तक, ठीक है। इसको हम ए को किसी तरह क्या करते हैं, अगर बाहर ले लें तो क्या होगा हमारा, केवल यहाँ पे x बचेगा या ऐसा कुछ, ए को हम हमें निकालना है यहाँ पे, तो क्या करते हैं यहाँ पे हम लोग x को मान लेते हैं x बराबर ए साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, इस विस्तार इसको समाकलन को हल करने के लिए, ठीक है, तो आसानी से ताकि यहाँ से हल हो जाए, तो यहाँ से अभी पिता पता भी चल जाएगा। तो हमारा थीटा यहाँ से इसको पुट करते हैं ए बराबर, तो यहाँ पे इसको पुट करेंगे आप तो ये हो जाएगा हमारा डी एक्स क्या हो जाएगा, डी एक्स बराबर हो जाएगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू ए साइन थीटा हो जाएगा इंटू कॉस थीटा, तो डी एक्स यहाँ ये रखेंगे तो यहाँ से लिमिट भी बदल जाएगी, तो यहाँ पे टी बराबर क्या हो जाएगा एम बटा टू के अंडर रूट में, ठीक है। लिमिट अभी बताता हूँ आपको, पहले डी एक्स की जगह पे आप लिखेंगे two a sine theta d theta, sorry sine theta cos theta, ठीक है, sine theta into cos theta, यहाँ पे डी थीटा भी आएगा, ठीक है, sine theta cos theta into d theta बटे ए क्यूब पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक्स बराबर पुट करेंगे तो ये आपका एक्स ए क्यूब रहेगा यहाँ पे ए क्यूब और माइनस ए हाफ आपका हो जाएगा a cube sine six theta, ठीक है। यहाँ पे आप ए क्यूब को अब बाहर ले सकते हैं, ठीक है। अब लिमिट देखिए, जब हमारा x जो है क्या था, x बराबर a था, x बराबर a का तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से थीटा क्या हो जाएगा पाई बाई टू हो जाएगा यहाँ से, और जब हमारा x zero था तो हमारा ये क्या हो जाएगा, थीटा भी यहाँ जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये लिमिट जो हमारी है ये थीटा बराबर थीटा की लिमिट है, थीटा बराबर जीरो से पाई बाई टू से थीटा बराबर जीरो तक वेरी करेगी। तो यहाँ से अब टू ए, यहाँ से ए कॉमन लेंगे तो एक पावर तीन बटा दो बाहर आएगा, तो टी बराबर आपका आ जाएगा, यहाँ से बाहर लेंगे तो आपका हमारा ये आ जाएगा एम बटा टू के, ये तो पहले बाहर रहेगा ही, ठीक है। और यहाँ से आप इसको इंटू बाहर ले सकते हैं, integration of sorry pi by two से जीरो, यहाँ से टू ए बटा ए की पावर तीन बटा दो बाहर आ जाएगा, यहाँ बचेगा आपका sine theta into cos theta बटे आपका one minus sine power six theta under root में इंटू डी थीटा। अब ए हमारा जो है थीटा पे निर्भर नहीं कर रहा तो इसको हम लोग बाहर ले सकते हैं, एक पावर तीन बटा दो यहाँ से कट जाएगा तो वन माइनस तीन बटा दो क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा माइनस एक बटा दो, ठीक है। तो माइनस एक बटा दो यानी कि आपका ये पूरा पार्ट हो जाएगा एक बटा under root a, one by under root a. तो इसको आप लिखेंगे तो यहाँ से आ जाएगा एम बटा टू के मतलब दो भी अगर बाहर ले लेंगे तो दो को अंडर रूट में अंतर करेंगे तो ये इस तरह से बदल जाएगा, ये हो जाएगा एक बटा रूट ए टू एम बटा के, ये टू यहाँ पे आ जाएगा तो टू ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब ये पूरा फ़ंक्शन एक थीटा का फ़ंक्शन है जो कि आपका हमारा ए पर आयाम पर निर्भर नहीं कर रहा, तो मैं इसको क्या मान रहा हूँ, एक फ़ंक्शन ऑफ़ थीटा मान ले रहा हूँ, ठीक है। तो एफ थीटा डी थीटा, अब इसको हमें हल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें केवल बताना है कि कैसे निर्भर कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम देख रहे हैं ये पूरा पार्ट जो है हमारा, ये हमारा आयाम पे निर्भर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमारा केवल एम पे, के पे और ए पे आयाम पे निर्भर कर रहा है समय टी, तो इसलिए आवर्तकाल क्या होगा हमारा, आवर्तकाल हमारा टी बराबर क्या हो जाएगा, फोर टी। फोर टी कैसे, देखिए हम जानते हैं कि एक चक्कर पूरा करने में हमारा दोलन कहलाता है, तो जितना एक चक्कर पूरा करने में समय लगता है वही आवर्तकाल होता है। यहाँ से यहाँ आएगा टी में, फिर यहाँ से आएगा टी, टू टी हो गया, फिर यहाँ से आया थ्री टी, फिर यहाँ तक आया फोर टी, तो मतलब एक दोलन जब पूरा किया तो चार टी समय लगा उसे, इसलिए मैंने टी को फोर टी लिखा। तो फोर टी ये बराबर कितना हो जाएगा, ये आपका यहाँ से हो जाएगा, ये अनुक्रमानुपाती होगा किसके, एम और के हमारा स्थिरांक है, ये बदल नहीं रहे हैं, तो एक बटा अंडर रूट ए के अनुक्रमानुपाती, क्योंकि एम और के हमारा नियतांक है किसी कण के लिए, इसका मान नहीं बदल रहा है, तो यानी हमारा पता चल गया कि आवर्तकाल हमारा जो है किसके, एक बटा अंडर रूट ए आयाम के अनुक्रमानुपाती है, ठीक है। तो यहाँ से कौन सा ऑप्शन में गिवन है वो हमें देख लेते हैं, वही हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम देखेंगे तो पहला ऑप्शन ही हमें दिया हुआ एक बटा अंडर रूट ए के अनुक्रमानुपाती है, तो ये आपका पहला वाला सही हो जाएगा, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।